तब दोस्तो आज हम बनाएंगे ढ़ाबे kishttail जैसा अदम आलो कि तो देखिये हमने पूत निया ले लिया है और हयर इसके सी धह्मेंद भों और हमें कि अब भाण फोल इसे छीळा नंचितwasser है कि अद्ड़ हूँ चेट कर लेने के बाद अब इसे फिर से धोलेंगे देखिए कड़ाई गरम हो चुका है अब हम तेव ला लेंगे और सभी आलो को फ्राई करेंगे चलिए अब हम आलो को डाल के हैं अब हमें सभी आलो को अच्छे से फ्राई कर लेना है देखिए हमारे सभी आलो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं अब हम इसे निकाल लेंगे तो देखिए सब्जे बनाने के लिए हमने एक बड़ी सेज के प्याज दस बार लेसून के कल्या और अद्रक लाल मिर्च और दाल चिनी और लॉंग लिया है इसको अच्छे से भून लेंगे तो देखिए हमने तीन छुड़े से इसको टामाटर ले अचा है उसको भी डाल दते हैं और सब्जु कच्छे सब्गी होएंगे चलिए इसको निकाल लेते हैं अब इसका पेश्टा प्यार करेंगे तो चलिए इसलबट्टे परस इनका पेश्टा त्यार कर लेते हैं कि देखिए हमारा पेश्ट बंगर त्यार है जलिए थोड़ा सा अड़तर लाती है कि सब्जी बनने के लिए हमने दो तेज पत्ता श्याठ हरी मिर्स अब डालते हैं कड़ी पत्ता अब डालते हैं सब्सक्ता तो चलिए हमने जो पेश्ट त्यार किया थे उसको डाल देते हैं तो चलिए अब डालते हैं हल्दी अधा चम्मच मुल्ची पोड़ा अधा चम्मच कलार मुल्ची पोड़ा अधा चम्मच गरम मसल अधा चम्मच सबजी मसल अधा चम्मच धनिया पोड़ा अधा चम्मच तभी मसल पच्छी तरह समझा लेंगे देखिए हमारा मसला अच्छी तरह सपख गया है अब हम इसमें पानी डालेंगे तो करीबन हमने इसमें आधा गिलास से उपर पानी डाला है बड़ेगी अब मालू को डाल देते हैं तो चलिए अब हम इसे ढख देते हैं और 20 मिन तक धिमी आश में पकने देते हैं तो नमक डालना भून के भूल गया थे तो भी डाल देते हैं एक चम्मच नमक अब इसे पकने देंगे तो चलिए अब इसमें अठो चुका है अब हमारा सब जी पक चुका होगा तो देखिए हमारा दा मालू बन कर तयार है बिल्कुल धाबे इस्टेल जैसा अब में सुधनिया डालते हैं तो देखिए सब्जी रेडी है अब इसे चावले रोटी के साथ खा सकते हैं और मैं आपको टेस्ट करके बताती हूं है तो हमारा सब्जे एक दम बिल्कुल टेस्टी बना है तो अगर आपको एप वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक से स्काइब कीजिएगा या अपने दोस्तों को सेयर कीजिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में स्काइब नगलोगो स्काइब पेपम प्माठτό